ओम शान्ति एक डिसेंबर दुहजार बाइस बाबा के महावाक्या मेठे बच्चे योगेश्वर बाप आये हैं तुम्हे राज योग सिखलाने इस योग से ही तुम विकर्मा जीत बन भाविश्य में विश्व महाराजा महारानी बनते हो प्रश्ण विकर्मों से बचने के लिए कौनसी प्रतिग्या याद रखो उत्तर मेरा तो एक श्वबाबा दूसरा न कोई एक बाप से सच्चा रुहानी लव रखना है यह प्रतिग्या याद रहे तो विकर्म नहीं होगा माया देह अभिमान में लाकर उल्टा करम कराती है बाबा उस्ताद है उसे याद कर माया से पूरी युद्ध करो तो हार नहीं हो सकती प्रश्णा अपने बच्चों प्रती बाप की कौनसी आश है उत्तर जैसे लोकिक बाप चाते हैं मैं बच्चों को उन्च पढ़ाऊं बेहद का बाप भी कहते हैं मैं अपने बच्चों को स्वर्ग की परी बना दूं बच्चे सिरफ मेरी श्रीमत पर चले तो स्रेष्ट बन जाए गीत तकदीर जगा कर आई हूं ओम शान्ति मीठे मीठे बच्चे जानती हैं हम अपनी नई तकदीर बनाने यहां आये हैं किसके पास योग श्र के पास शिखलाने वाले इश्र के पास इसको कहते हैं राज योग इश्वर योग सिखलाते हैं कौनसा योग? हट योग तो अनेक प्रकार का है यह जस्मानी योग नहीं है सन्यासियों का तत्व योग, भरम्म योग है उनको इश्वर योग नहीं सिखाते तुम बच्चे जानते हो परम्पता परमात्मा हमको भिर से कल्प पहले मुहाफिक राजयोग सिखलाते हैं सन्यासि ऐसे कभी नहीं कहेंगे यह योग कल्प पहले भी सिखाया था और अभी भी सिखला रहा हूँ तुम बच्चे कह सकते हो वह हट योगी राजयोग सिखला नहीं सकते हैं हमको सिखलाने वाला शिव बाबा है जिसको योगेश्वर कहां चाता है मनुष्य भूल से श्रीकृष्ण को योगेश्वर कह देते हैं श्रीकृष्ण सत्युक का प्रिंस है वहां योग की बात ही नहीं यह बहुत अच्छी पोइंट है समझाने की तरकीब सीखो युकती से समझाया चाता है तुम्हारा सारा मदार योग पर है जितना योग में रहेंगे उतना विकर्माजीत बनेंगे भारत का प्राचीन योग बहुत गाया हुआ है यह राजयोग परंपिता परमात्मा के सवाई कोई सिखलाना सके इसलिए इनका नाम योग इश्वर है इश्वर ही राजयोग सिखलाते हैं किसके लिए राजयोग सिखलाते हैं क्या भारत को राजाई देते हैं नहीं, सिरफ भारत की बात नहीं, तुम भच्चों को सारे विश्व का मालिक बनाने के लिए राज योग सिखलाते हैं। यह aim object clear है, भल राजाई कोई टुकडे पर करेंगे, विश्व में तो नहीं करेंगे, परंतु कहने में आता है विश्व का मालिक। तुम बच्चे जानते हो, नई दुनिया के लिए हम तकदीर बना कर आए हैं। सारी विश्व नई बन जाती है, कापिटल भारत है, तुम्हारे नए विश्व में भी कापिटल धेली होगी। उनका नाम गाया हुआ है परिस्तान। तुम हो ग्यान परिया। ग्यान सागर में गोता खाकर मनुष्य से बदल स्वर्ग की परिया बन जाते हो। यह मान सरोवर है ना। कहते हैं वहां सनान करने से मनुष्य परि बन जाते ही। तुम यहां आये हो स्वर्ग की परिया बनने के लिए। तुम बादशाही लेते हो। तुम्हारे पास जेवर आदी धेर होंगे। तुम कहेंगे हम राजयोग सीखते ही। जिससे हम भविश्य में महाराजा महारानी बनेंगे। परन्तु अगर श्रीमत पर अच्छी रीती चलेंगे तो। ऐसे मत समझना की परजा में जाने वाले को परी कहेंगे। नहीं, श्रीमत पर दैवीगुण धारन करने है। लोकिक बाप का बच्चों में मोह होता है। तो कहते हैं बच्चों को उन्च पढ़ाऊं। यह बाप भी कहते हैं इनहों को एकदम स्वर्ग की परी बना दूं। श्रीमत पर जितना चलेंगे उतना स्रेष्ट बनेंगे। कोई भी तकलीफ नहीं है। साहुकारों को सुनने की फुर्सत नहीं मिलती। सिरफ गरीबों को फुर्सत मिलती है। तुम्हारे जितनी फुर्सत किसको नहीं है। जिनको लफडे ज्यादा हैं उनका योग लग नहीं सकता। आज बाबा बच्ची से पूछ रहा था कि तुम जानती हो कि हम किसके रत की सेवा कर रही हैं। घोडे की संभाल करने वाला समझेगा कि हम फलाने साहब के घोडे की संभाल कर रहे हैं। तुम भी चानते हो यह किसका रत है। अगर शिबाबा को याद कर तुम इस रत की सेवा करो तो तुम बहुतों से अच्छा पद पास सकती हो। यह हुआ रत याद तो शिबाबा को करना है। यह भी याद रहे तो बेडा पार हो सकता है। बाबा कहा के लिए राजयोग सिखलाते हैं। भविश्य नई दुनिया के लिए। और सिखाते हैं संगम पर। श्री क्रश्न कैसे राजयोग सिखाएंगे। वह तो सत्युगी राजयाई में था। परंतु वह राजयाई किसने स्थापन की। बापने प्राचीन देवी देवताओं को ऐसा किसने बनाया। किसने राजयोग सिखाया। वह श्री क्रश्न का नाम लेते हैं। बाप कहते हैं, मैं तुम बच्चों को अभी सिखला रहा हूँ। तुम तकदीर जगा कर आए हो भविश्य नई दुनिया में उन्च पद पाने के लिए। बाप कहते हैं, मुझे याद करो तो पवित्र दुनिया का मालिक बनो और कोई उपाय नहीं। एक तरफ याद करते हैं, पतित पावन आओ। दूसरे तरफ नदियों को कहते हैं, पतित पावनी। कितनी भूल है, बात छोटी है, परन्तु मनुश्यों की आंख खोलनी है। बाप जब आते हैं, आकर समझाते हैं कि पतित पावन मैं हूँ। मैं ही तुमको ज्यांसनान कराए पावन बनाता हूँ। यह पतित दुनिया है, सन्यासी अनेक प्रकार के योग सिखलाते हैं, परन्तु राज योग तो एक ही सिखलाने वाला मैं हूँ। परमपिता परमात्मा को ही पतित पावन कहते हैं। उनको कितना याद करना चाहिए। फिर मैनर्स भी अच्छे चाहिए। हम सोला कला संपूर्ण बनती हैं। खान पान शुद्ध होना चाहिए। कोई जड़ धारण करती हैं। गाया हुआ है सेकंड में जीवन मुक्ती। एक जनक थुड़े होगा। मिसाल एक का दिया चाता है। द्रवपदी एक थुड़े होगी। सबकी लाज रखते हैं। स्त्री पुरुष दोनों को पतत होने से बचाते हैं। गीता में स्रीक्रश्न का नाम लिख दिया है। इस समय तुम बच्चे जो कुछ भी करते हो भक्ती में यादगार बनता है। शिव बाबा का कितना बड़ा मंदिर है। जो सर्विस कर दे हैं उनका नामाचार निकलता है। तुम्हारा दिलवाडा मंदिर एक्यूरेट यादगार है। नीचे तपस्या कर रहे हो। उपर राजाई के चत्र खड़े हैं। अभी तुम बाब से योग लगा रहे हो। स्वर्ग का मालिक बनने के लिए। स्वर्ग को भी याद करते हो। कोई मरता है तो कहते हैं स्वर्ग पधारा परंतु स्वर्ग है कहा या किसको मालूम नहीं। समझते हैं भारत स्वर्ग था, फिर उपर कह देते हैं, बाप समझाते हैं, सेकेंड में जीवन मुक्ती गाई हुई है, फिर भी कहते हैं ग्यान का सागर है, जंगल को कलम बनाओ, सागर को स्याही बनाओ, तो भी खुटता नहीं, पिछाडी तक चलेगा, तो मेहनत की जाती हैं न, सेकेंड की बात भी ठीक है, बाप को जाना, तो बाप का वर्सा है, जीवन मुक्ती, साथ-साथ यह समझाया जाता है, तो चक्र कैसे फिरता है, धर्म कैसे स्थापन होते हैं, कितनी बाते हैं समझाने की, साथ में बाबा को याद करो, वर्से को याद करो, तुम याद करते हो, निस्चे भी करते हो, हम विश्व की बादशाही ले रहे हैं, फिर क्यों भूल जाते हो? बाबा कहते हैं जितना याद करेंगे उतने विकर्म विनाश होंगे इसमें टाइम लगता है जब तक कर्मातीत अवस्था हो जाए कर्मातीत अवस्था हो गई फिर तो तुम यहां रह नहीं सकते हो बच्चों को वर्शों से समझाते रहती हैं बात है बिलकुल सहज अलफ और बे चकर का राज भी बाबा समझाते हैं बुद्धी में पूरा राज आता है तो फेर औरों को भी समझाना पड़ता है सारा ज़ाड बुद्धी में आज जाता है बाप से सहज दे सहज वर्सा लेना है कहते हैं बाबा योग नहीं लगता माया विकर्म करा देती है बाप समझाती है बच्चे अगर विकर्म कर लिया फिर तो बहुत पुरशार्थ करना पड़ेगा माया देह अभिमान में लाकर उल्टा काम करा लेती है बाप कहते बच्चे मेरा बनकर कोई भी विकर्मन नहीं करो तुमने प्रतिग्या की है मेरा तो एक्ष बाबा दूसरा न कोई जैसे कन्या की जब सगाई होती है तो पती के साथ कितना लव हो जाता है तो बेहद के बाप से कितना लव होना चाहिए तुम्हारा कितना गुपत लव है वहा है जिस्मानी यह है रुहानी उनकी प्रक्टिस पड़ गई है यह तुम घड़ी घड़ी भोल जाते हो क्यूंकि नई बात है अपने को आत्मा समझ बाप को याद करना है तुम हो खुदाई खिद्मतगार तुम हो रुहानी सिवाधारी तुम लड़ाई के मैदान में खड़े हो बाबा उस्ताद भी खड़ा है कहते ही माया के साथ पूरी युद्ध करो जो यह पांच विकार प्रवेश ही ना करे लिखते ही बाबा यह भूत आ गया बाबा कहते ही इन बुतों को भगाते रहो यह तो अंत तक आएंगे और ही जोर से तुफान आएंगे अज्यान में भी कभी नहीं आये होंगे वह भी आएंगे तुम कहेंगे वानप्रस्थ में थे कभी ख्याल भी नहीं आता था ज्यान में आने से काम का नशा आ गया स्वपन भी आते रहते ही यह क्या? यह वंड़फुल ज्यान है कोई मुँच कर छोड़ भी जाते है बाबा बता देता है तुफान बहुत आएंगे जितना पहलवान बनेंगे माया बहुत पचाड़ी की इसलिए महावीर बन स्थीरियम रहना है बाबा की याद में रहना है करम में नहीं आना है करम में आने से विकर्म बन जाता है बहुत पुरशार्थ करना है खराब आदते निकालनी है अविनाशी सरजन जानते है यह बाबा भी जानते है माया के अनेक प्रकार के विग्ण पड़ते है यहाँ बहुत शुद्ध बनना है चाहते हो हम सूर्यवंशी बने तो लायक बनना पड़े यहाँ है राजयोग प्रजायोग नहीं है तो पुरशार्त कर राजयी लेनी चाहिए तुम युकती से गुप्त रीती से कहां भी जा सकते हो बोलो हमको बताओ हम किसको याद करे जो हम दुख से छूट जाए भला कहते हैं भारत का प्राचीन योग वह क्या है आप हमको राजयोग सिखला सकते हो जो हम राजा बने ऐसी ऐसी बाते करते ज्यान में ले आना चाहिए तुम ऐसी पहलवानी दिखाओ जो एक ही बात से उनकी बुद्धी ढिली हो जाए युकती वाले चाहिए तब बाबा पूछते हैं इतनी सर्विसबल बने हो बहुत संभाल रखनी पड़ती है दुनिया इस समय बहुत गंदी है यह भी एक कहानी है द्रौपदी के पिछाडी की चक लगे इसलिए बाबा कहते हीं बहुत खबरदार रहना है मूल बात है राजयोग की किसको भी यह समझाओ की राजयोग सिखलाया बाप ने नाम डाला है बच्चे का दूसरी यह बात सिध करो कि गीता का भगवान शिव है जिससे स्वर्ग का वर्सा मिलता है समझाने की युकती चहिए तुम्हारी सर्विस है रुखानी वह सोशल सर्विस भी जिस्मानी करते हैं वह है जिस्मानी सोसाइटी यह है रुखानी सोसाइटी रूह को इंजेक्शन लगता है, तब कहते हैं ज्यान अंजन सत्कुरू दिया, अब आत्मा की जोत बुझे हुई है मनुष्य जब मरते हैं, तो दीवा जलाते हैं, समझते हैं, आत्मा अंधेरे में जाएगी, बरोबर बेहद का अंध्यारा है, आधा कल्प घृत नहीं पड़ा है, आत्मा की जोती बुझ गई है अब ज्यान का अगरत पढ़ने से रोश्नी हो जाती है, अब बाप बच्चों को कहते हैं, कि मामेकम याद करो, यह श्री कृष्ण तो नहीं कह सकते हम आत्मा भाई भाई है, बाप से वर्साली रहे हैं, अच्छा, हम कितना समय याद में रहते हैं, यह चार्ट रखना अच्छा है प्राक्टिस करते करते, फिर वह अवस्था पक्की हो जाएगे यह युखती अच्छी है, सर्विस भी करते रहो, चार्ट भी रखो, फिर उन्नती को पाते रहेंगे अच्छा, मीठे मीठे सिखिल दे बच्चों प्रती, मात पता, बाप दादा का याद प्यार और गुद मॉनिंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते धार्णा के लिए मुख्यस्सार पहला, कोई भी भूत अंदर प्रवेश ना हो, इसकी संभाल रखनी है कभी भी माया के तूफानों से मौन्चना नहीं है खराब आदते निकाल देनी है दूसरा याद का चार्ट रखना है, साथ साथ रुहानी सेवाधारी बन, रूहों को ग्यान का इंजेक्शन लगाना है वर्दान कोई भी कार्य करते, सदा दिलतक्त नशीन रहने वाले बेफिक्र बादशाभव जो सदा बाप दादा के दिलतक्त नशीन रहते हैं, वे बेफिक्र बादशाभवन जाते हैं क्यूंकि इस थक्त की विशेशता है, कि जो तक्त नशीन होगा, वस बातों में बेफिक्र होगा जैसे आजकल भी कोई कोई स्थान को विशेश कोई न कोई नवीनता, विशेशता मिली हुई है तो दिलतक्त की विशेशता है, कि फिक्र आ नहीं सकता यह दिलतक्त को वर्दान मिला हुआ है इसलिए कोई भी कार्य करते, सदा दिलतक्त नशीन रहो स्लोगन नंबर आगे लेना है, तो स्नेह और सहयोग के साथ शक्ती रूप धारन करो ओम शंति कि अली हुआ, कि अली हुआ है